हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Star Kitchen में। और आज हम लेकर के आए हैं makhana raita recipe. बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो हमने लिए हैं एक कप के करीब मखाना। इनको हमें सबसे पहले रोस्ट कर लेना है। लो टू मीडियम पर इनको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। और देखिए मखाना अच्छे से रोस्ट हो चुका है। इसको हम चेक कर लेंगे एक बार कि अच्छे से ये टूटने लगे। जब तक ये टूटे ना तब तक हमें इसको रोस्ट करना है। इससे जो, जो भी नमी होगी वो अच्छे से निकल जाएगी। और देखिए अच्छे से टूटने लगे हैं। तो अब लेंगे एक बाउल और इसमें लेंगे ताज़ा फ्रेश दही। एक कटोरी ताज़ा दही है, ये ज़्यादा खट्टा नहीं है, नॉर्मल जो होता है उसको लिया है हमने। इसको अच्छे से हमें इस तरीके से फेंट लेना है। अच्छे से फेंट चुका है तो अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच के करीब चीनी। अगर खट्टा ज़्यादा खट्टा दही है तो इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर लीजिए और जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से आप चीनी डाल लीजिए। अब इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी, क्योंकि काफ़ी थिक है दही तो इसमें हम थोड़ा सा परफेक्ट बनाने के लिए इसको थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। और अब डाल दिया हमने काला नमक, जीरा पाउडर, चाट चाट मसाला, लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम ऐड कर देंगे मखाना जो हमने रोस्ट करके रखे हुए थे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब ऐड करेंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया और एक हरी मिर्ची हमने काट के ऐड कर दी है। और थोड़े से हमने अनार के दाने लिए हैं। अनार के दानों का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, इसलिए अनार के दाने ज़रूर ऐड करें जब भी ये रायता बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
तो आप इस तरीके से रायता, मखाना रायता बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। आपको लगभग दो से तीन मिनट ही लगेंगे और रायता बनके तैयार हो जाएगा और सबको बहुत पसंद आएगा। तो इस तरीके से आप आसानी से बना सकते हैं। तो बस हमारा रायता बिल्कुल बनके तैयार हो चुका है। बस अब हम थोड़ा सा ऊपर और इसमें धनिया डाल देंगे इस तरीके से और थोड़े से अनार के दाने ऐड कर देंगे। और देखिए कितना बढ़िया लाजवाब बहुत ही टेस्टी हमारा रायता बनके तैयार हो चुका है। तो इस तरीके से आप गर्मियों में आसानी से बना सकते हैं दो से तीन मिनट में मखाने का रायता। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही हमारी वीडियो देखते रहिए। हमारे चैनल पर बहुत सारी वीडियो पड़ी हैं, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलेंगे कुछ नया कुछ अनोखा लेकर के, तब तक के लिए बाय बाय।